जमीनी विवाद से परिवार के लोगों ने ही मदर्से में किया पत्थरों से हमला दो लोग घायर पीडित का आरोब पुलिस नहीं कर रही कोई कारवा ही यूपी के रामपुर में जमीनी विवाद के चलते परिवार के ही दो लोगों ने मदर्से में खुसकर पत्थरों की बरसात कर दी यही नहीं मार्पिट भी की गई इस घटना में एक महिला सही दो लोग गंभी रूप से घायल हो गए वहीं मदर्से में पढ़ने वाले खौफ का महल बन गया है महीं घटना की सूष्ण पर मौके पर पहुची डायल सो पुलिस ने मौके पर वीडियो तो बनाई परंतु हमलवारों के खिलाब कोई कारवाई नहीं की है जिससे पीडितों ने पुलिस पर 60 गाट का बड़ा आरोप लगाते हुए एस पी है कमये थोड़ा निकल के दे था तो मैंनो से धेक हुआ हरा तो महां पर था अएक, मौजीब था एक तो उसका सलीम का लड़ागा था, मौर्सलीम नाम नाम था इवाद रह्मान था, वो दो लड़के थी, सलीम की लड़की थी, शादाब और एक छोटी वाई लड़की थी, इसकी मुनिताज, तो जब एंटा फ्हेंका, तो यह टूटा इसका अंदर फ्हेंका, तो उस पर लगके फिर में टांग पर लगा, इससे में टांग हायर हो गई, मदरसे में टोड़ फोर गरिया है, गेट तोडा, अबोजा थोड़ी जमीन देदी हमें भेहनों को, उसके वैसे वे मेरे, हमारे घर में से ठीकाल जेता हमारे को, सब्सक्तार निकाल जिए में दिकाल दिया, वहीं मुकतम हुआ, दिवार तोड़ जेतिति, उसकी पस्तितों मारते मारते और उन्हें बुड़े बुड़े बापे हमारे बीमारे बाहर निकाल दिया फिर वो इस विवात के वह समय अपने खर पे लिए पूरा मसला ये प्रुपर्टी जाए प्रुपर्टी गाए और सारे ये जो है प्रिधान वगए रहे सब दलान वहीं लगव ही करा र वह प्रिधा पूरा मसली तुर्पर्टी जाए प्रुपर्टी जाए बाप अच्छा आपको बहनों को जमीन देती हैं उसके वज़ा से सारा ही ट्रावा जी तो चोटे उटे भी लगी काई लोगों के लिए तो मदरसे में तोड़फोड की गई है हाँ मदरसे में गुफान भाई की तरफ से अध्र चोग के वगेले और तोड़फोड करके और उचले गाई